दोस्तों कैसे हैं उमिद करता हूं क्या पच्छे होंगे आज में आपनों के लिए डेली यूज में आने वाले कुछ सेंटेंस को लेके आए हुए हैं यदि आप इस इन वाक्यों को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको अंग्रेजी बोलने में आसानी हो जाएगा और आप थोड़े बहुत अंग्रेजी बोलना शुरू भी कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को पूरा वाच करें तो स्टार्ट करते हैं वाट टैम डू यू गेट अप तुम कि समय जागते हो तो इसका एंसर लिखेंगे आई गेट अप एट फाइब ओ कलोग कलोग इन दा मॉर्निंग मैं सुब पांच बजे जागता हूँ ठीक हैं नेस्ट है वेन वेर यू बर्न तुम कहां पैदा हुए तो आई वाज बर्न ओन गंगापूर गंगापूर मैं गंगापूर में पैदा हुआ था नेक्स्ट है इन विच कलास डू यू रीड आई रीड इन कलास आई ए मैं आई ये कलास में पढ़ता हूँ नेक्स्ट है how many students are there in your school तैसका एंसर हो जाएगा there are 600 students in my school school next चलते हैं next है how many students in your class तो इसका एंसर हो जाएगा there are are 85 students in my class मेरे कलास में पचासी विद्यार्थी है who is your principal तुम्हारे परधाना द्यापक कौन है Mr.Sahai is our principal Mr.Sahai हमारे परधाना ध्यापक है ठीक है next चलते हैं next है who is your class teacher तुम्हारे class teacher कौन है Mr.Ravi Dungeon is my class teacher Mr.Ravi Dungeon हमारे वर्क सिक्षक है Mr.Sahai